तो दोस्तों आज 12 मई 2023 सबसे पहले मैं आ चुका हूँ कंपनी द्वारा भेजा गया कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर। तो सबसे पहले हम क्वार्टर फोर की रिजल्ट देखेंगे कि कंपनी का परफॉर्मेंस इस बार कैसा हुआ, उसके साथ साथ कितने रुपए का dividend कंपनी डिक्लेयर किया। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे हैं। तो कंपनी बेसिकली तीन अलग अलग क्वार्टरली रिजल्ट सेंड किया। ये हो गया आपका करेंट क्वार्टर मार्च 23 का रिजल्ट, ये हो गया आपका लास्ट क्वार्टर यानी दिसंबर 22 का रिजल्ट, और ये हो गया आपका लास्ट ईयर मतलब मार्च 22 का रिजल्ट। तो यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे। तो इस बार तो देखिए टाटा मोटर्स से उम्मीद काफ़ी ज़्यादा था, क्योंकि टाटा मोटर्स का जो मेन रेवेन्यू सोर्स यानी JLR segment Jaguar and Land Rover पे सेल्स बहुत ज़्यादा हुआ था। तो जिस वजह से कंपनी का जो टोटल इनकम है दोस्तों मैसिव रेट में इस बार ग्रो किया। आप बोल सकते हो कि सारे रिकॉर्ड तोड़ भी दिया। तो आप देख सकते हो कंपनी का जो टोटल इनकम का नंबर इस बार हुआ है दोस्तों सिक्स डिजिट में, मतलब एक लाख सात हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ रुपए। इमेजिन कीजिए दोस्तों कहाँ पे पहुँच गया सेल्स बढ़ने के कारण। लास्ट क्वार्टर की बात करें दिसंबर 22 में ये नंबर था उननब्बे हज़ार छः सौ अठारह करोड़ रुपए। तो आप भली बात ही समझ सकते हो कि कितना शानदार यहाँ पे ग्रो किया कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। लास्ट ईयर की बात करें ये फिगर था उनासी हज़ार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए। यानी अगर हम बात करें ईयरली या हम बात करें क्वार्टरली, बहुत शानदार तरीके से कंपनी का जो टोटल इनकम है वो ग्रो किया। अब देखिए टाटा मोटर जैसी कंपनी इसके पहले इतने ज़्यादा लॉस में रन क्यों कर रहा था, क्योंकि कंपनी का जो एक्सपेंसेस था वो बहुत ज़्यादा था। मतलब टोटल इनकम से एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होने के कारण कंपनी को अल्टीमेटली आखिर हमने देखा था लॉस का सामना करना पड़ रहा था। बट लास्ट क्वार्टर यानी दिसंबर क्वार्टर से कंपनी का एक्सपेंसेस एक लिमिट में आ चुका है और कंपनी का जो सेल्स है बढ़ने के कारण कंपनी का प्रॉफिट देखने को मिला। इस बार भी दोस्तों कंपनी का जो एक्सपेंसेस है वो काफ़ी, मतलब आप बोल सकते हो कि, कि जो रेट में बढ़ना चाहिए था उतने रेट में हमें बढ़ते हुए नज़र नहीं आया, और उसके साथ साथ जो कंपनी का जो प्रॉफिट है उसमें भी काफ़ी अच्छा फ़र्क देखने को मिला। तो देखिए कंपनी का जो एक्सपेंसेस का नंबर इस बार हुआ है एक लाख दो हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ रुपये, और उसके साथ साथ लास्ट क्वार्टर की बात करें छियासी हज़ार आठ चार सौ पंद्रह करोड़ का टोटल एक्सपेंस हुआ था। मतलब इस बार देखिए टोटल रेवेन्यू बढ़ने के साथ साथ एक्सपेंसेस बढ़ा जरूर है, बट उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा, ठीक है। मतलब जो पहले हमें देखने को मिलता था टाटा मोटर्स, और जिस वजह से लॉस भी होता था। और लास्ट ईयर की बात करें मतलब मार्च 22 की क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का फिगर था अठहत्तर हज़ार नौ सौ अड़सठ करोड़ रुपए। तो यहाँ पे भी हमें इंक्रीज देखने को मिला, बट आखिर अगर हम बात करें टोटल इनकम बहुत ज़्यादा हुआ है। अब चलिए सीधा एकदम नीचे चलते हैं, नीचे चल के देख लेते हैं कि company at the end tax fax सब कुछ भरने के बाद आ, कितना प्रॉफिट जनरेट कर पाया। तो आप देख सकते हो प्रॉफिट फॉर द पीरियड मतलब नेट प्रॉफिट आखिर में कितना प्रॉफिट कमाया है, और सारे रिकॉर्ड दोस्तों इस बार तोड़ दिया। मतलब लास्ट क्वार्टर में भी हमने देखा था कि कंपनी का रिजल्ट बहुत शानदार था, लगभग लास्ट क्वार्टर में दिसंबर 22 में दो हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ का नेट प्रॉफिट आया था, और इस बार दोस्तों आया है पाँच हज़ार चार सौ चार करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट। इमेजिन कीजिए, मतलब कोई छोटे मोटे जंप नहीं, यहाँ पे अगर हम परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करके देखें 85% का jump year on year basis पे तो छोड़ ही दीजिए, भूल ही जाइए, क्योंकि लास्ट ईयर की बात करें मार्च 22 में तो कंपनी का लॉस हुआ था, जिस वजह से यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रैकेट में लिखा हुआ है एक हज़ार अप्रॉक्सीमेटली पकड़ लीजिए एक हज़ार एक सौ यानी ग्यारह सौ रुपये के आसपास, सॉरी ग्यारह सौ करोड़ के आसपास कंपनी का लॉस हुआ था। तो सीधा सीधा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्यारह सौ करोड़ लॉस से पाँच हज़ार चार सौ चार करोड़ का प्रॉफिट हुआ। और उसके साथ साथ क्वार्टरली भी अगर हम बात करें लगभग 85 परसेंट के आसपास मैसिव जंप भी देखने को मिला। तो आप समझ सकते हैं इसका इंपैक्ट कैसा हो सकता है और मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको भी दोस्तों अच्छे से बीट कर दिया। तो चलिए मैं आपको ब्राउजर के ऊपर भी लेके चलता हूँ कि आ, क्या मार्केट का एस्टिमेट था और किस आ, मतलब इस बार कितना उससे ज़्यादा यहाँ पे बढ़ा है। बट उसके पहले देखिए जो चीज़ मैं आपको कुछ टाइम पहले ही बोल रहा था कि कंपनी बेसिकली उसका जो मेन रेवेन्यू सोर्स यानी JLR Jaguar and Land Rover segment से इस बार बहुत ज़्यादा कमाई किया। तो देखिए उसका अलग अलग सेगमेंट वाइज कितना यहाँ पे टोटल इनकम जनरेट हुआ मैं आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ पे कमर्शियल व्हीकल्स, पैसेंजर व्हीकल्स, उसके साथ साथ देखिए कुछ कॉर्पोरेट यहाँ पे मेंशन किया। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें कंपनी जो कमर्शियल व्हीकल से आप देख सकते हो यहाँ पे जो टोटल रेवेन्यू इस बार आया है इक्कीस हज़ार दो सौ उनतालीस करोड़ रुपए। उसके बाद पैसेंजर व्हीकल से बारह हज़ार तिरानवे करोड़ रुपए। उसके बाद बात करें यहाँ पे कोई खास नहीं, तो ये तीनों सेगमेंट पे जंप देखने को मिला। बट सबसे चौंका देने वाली बात यह है कंपनी का जो मेन रेवेन्यू सोर्स यानी जेएलआर सेगमेंट मतलब जैगुआर एंड लैंड रोवर, मैं आपको थोड़ा और जूम करके दिखाता हूँ। उस बार इस बार मतलब मैसिव रेट में ग्रोथ किया। इकहत्तर हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का रेवेन्यू दोस्तों अकेले जेएलआर सेगमेंट से ही आया, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी मैसिव ग्रोथ और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ हमें देखने को मिला। और अल्टीमेटली जिस बेस से कंपनी का इस बार जो प्रॉफिट है उसमें 85 परसेंट के आसपास हमें जंप देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा ऊपर की तरफ लेके चलता हूँ और कंपनी कितने परसेंट का या कितने रुपए का DIVIDEND दिया आपके सामने मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। तो देखिए कंपनी इस बार टोटल 100 परसेंट DIVIDEND दिया। 100 परसेंट DIVIDEND इस सेंस में मैं बोल रहा हूँ क्योंकि कंपनी का जो फेस वैल्यू है दो रुपये और दो रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर इस बार फाइनल DIVIDEND रिकमेंड किया दो रुपये का, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल हंड्रेड परसेंट का DIVIDEND कंपनी इस बार दे रहा है। तो दो रुपये का DIVIDEND पर इक्विटी शेयर के अकॉर्डिंग मिलेगा। कंपनी इस DIVIDEND का कोई भी अब बोल सकते हो कि रिकॉर्ड डेट या एक्स डेट यहाँ पे मेंशन नहीं किया, वो आगे कंपनी एजीएम होगा मतलब एनुअल जनरल मीटिंग, उसके बाद ही और एक नोटिस कंपनी देगा शेयर होल्डर के लिए और उसी नोटिस में मेंशन कर देगा क्या ये दो रुपये का एक्स डेट है क्या रिकॉर्ड डेट है। और देखिए मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना आपको क्या लगता है कि टाटा मोटर्स के शेयर में मंडे के दिन जब बाजार ओपन होगा, क्योंकि आज जो ये रिजल्ट आउट हुआ मार्केट क्लोज हो जाने के काफ़ी टाइम बाद, तो किस टाइप के इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको ब्राउज़र के ऊपर लेके चलता हूँ सीधा सीधा। तो जैसे कि आप, आप देख सकते हो ब्राउज़र के ऊपर कि आज टाटा मोटर्स की शेयर में कोई बहुत बड़ा तेज़ी तो देखने को नहीं मिला, फिर भी 0.43% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। बट हाँ बीच बीच में हमने देखा था ऊपर जाने की कोशिश भी किया था और आज की डेट पे कहीं ना कहीं शेयर अपना फिर से फिफ्टी टू वीक्स हाई भी टच किया था पाँच सौ बीस रुपये के आसपास। आप देख सकते हो ये इसका इंटरडे हाई भी है, उसके साथ साथ फिफ्टी टू वीक्स हाई भी है। मतलब टाटा मोटर्स का शेयर बेसिकली आज की डेट पे मतलब बार बार कोशिश कर रहा था ऊपर जाने में, बट मार्केट की बात करें, मार्केट थोड़ा सा आप बोल सकते हो कि कैसा रिजल्ट आएगा नहीं आएगा उसके ऊपर थोड़ा बहुत यहाँ पे वेट कर रहा था। तो जिस वजह से हमने देखा बार बार ऊपर जाने के बावजूद भी बार बार शेयर के अंदर नीचे की तरफ मूवमेंट देखने को मिला और आखिर में क्लोजिंग दिया पाँच सौ तेरह रुपये के प्राइस में। अब देखिए मुझे लगता है कि मंडे के दिन जब बाजार ओपन होगा, एक तो बहुत स्पेशल डे होने जा रहा है क्योंकि इतने सालों बाद, दिनों ने इतने सालों बाद, लगभग छः सात साल बाद कंपनी dividend डिक्लेयर किया, ठीक है। और उसके साथ साथ कंपनी इतना प्रॉफिटेबल, इतना प्रॉफिटेबल बन चुका है कि इसका मार्जिन ह्यूज ग्रो किया और उसके साथ साथ जो प्रॉफिट के अंदर जो ग्रोथ वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला। तो मोस्ट प्रॉब्ली मुझे लगता है कि पाँच से लेके साढ़े चार परसेंट के आसपास मंडे के दिन ऊपर भागने का चांस है, ऐसा मुझे लगता है। अब उसके पीछे और एक रीज़न है, और एक रीज़न ये है कि देखिए टाटा मोटर्स का जो एस्टिमेट था, मतलब जो मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको भी देखिए बीट कर दिया। एस्टिमेट था साढ़े तीन हज़ार करोड़ के आसपास प्रॉफिट होने का और एक्चुअल में हुआ है दोस्तों साढ़े पाँच हज़ार करोड़ के आसपास, मतलब पाँच हज़ार चार सौ आठ करोड़ के आसपास, मतलब बम्पर इस बार कंपनी अपना छप्पर फाड़ के प्रॉफिट कमाया। अब देखिए यहाँ पे कुछ और भी फैक्टर काम करेगा। आप पूछोगे कौन सा फैक्टर? फैक्टर ये है कि देखिए बड़े कंपनी है, अब जब बड़े कंपनी रिजल्ट आउट करता है नेक्स्ट डे ब्रोकरेज कंपनी, खास करके जो ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी, इसके ऊपर रेटिंग देगा, इसके ऊपर टारगेट देगा, तो कहीं ना कहीं मार्केट भी वो सारे जो रेटिंग और टारगेट के ऊपर थोड़ा बहुत रिएक्ट जरूर करेगा। बट मोस्ट प्रॉब्ली दोस्तों इस बार कंपनी का रिजल्ट अच्छा हुआ, सेल्स भी बढ़ा है कंपनी का, प्रॉफिट भी बढ़ा है, dividend डिक्लेयर किया है। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे जो ब्रोकरेज कंपनी द्वारा जो कि पॉजिटिव रेटिंग देने का ही चांस है और उसके साथ साथ पॉजिटिव टारगेट देने का ही चांस है, ठीक है। तो इसका अपडेट मैं आपको दे दूंगा जब भी ब्रोकरेज कंपनी द्वारा कुछ ना कुछ अपडेट आ जाएगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और बाकी इस वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। पर आज की डेट में दोस्तों कुछ खास हमें डिलीवरी देखने को नहीं मिला। हो सकता है कि यहाँ पे मार्केट थोड़ा वेट कर रहा है कि एक बार कंपनी का रिजल्ट हम देख लें उसके बाद आराम से भागेंगे। तो देखिए यहाँ पे आज की डेट पे जो डिलीवरी का परसेंटेज सिर्फ और सिर्फ चौबीस परसेंट के आसपास ही हमें देखने को मिला। बाकी दोस्तों अगर आ, कुछ डाउट वगैरह है आपको कमेंट के थ्रू मुझसे पूछ सकते हो। बाकी दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। अब देखना ये होगा मंडे के दिन किस टाइप का ओपनिंग होता है, किस टाइप मूवमेंट हमें देखने को मिलता है। मोस्ट प्रॉब्ली देखिए ऊपर की तरफ जाने के चांस है, ऑलमोस्ट अभी जो इमीडिएट टारगेट साढ़े पाँच सौ के आसपास होने का तो चाहिए, ठीक है। इसका ऑल टाइम हाई के ऊपर ही होना चाहिए। अब देखना ही होगा मंडे के दिन। फिलहाल इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।